हेलो एवरिवन, वेलकम बैक टो सरकारिय नोखरी वाले बाबा, आई एम धनन जै जैसा कि आप सभी को पता है कि D.S.S.B. ने अपना कालेंडर जो है वो निकाल दिया है और जितने भी एक्जाम आपके 2022 में होने है हर एक्जाम की आपको एडवर्टीजमेंट और आपको डेट भी है वो भी उसमें बता दी है आप सभी को बताए कि इस टैनो की वेकंसे भी D.S.S.B. ने रिलीज कर दी है तो आज इस वीडियो में मैं आपको D.S.B. में कितनी वेकंसी है आपका एडवर्टीजमेंट का बाहर आए आपका जो एक्जाम है वो किस मंत में है साथी साथ क्या एक्जाम पैटर्न है और आपका सबसे इंपोर्टेंट चीज स्लेबस क्या है देखें आप सभी में बहुत सैसे स्टुडेंट है जिनों सीख रखी जो स्टैनों की तैयारी कर रहे है तो उनके लिए एक चीज मैं बता दू कि जिनों सीख रखी होती जिनको अच्छे आती वो कहीं ने कहीं रेटन में कमजोर पढ़ आते हैं तो भाई जितने भी इस्टुडेंट जिनको रेटन में प्रॉबलम है वो अभी से रेटन की त्यारी करनी स्टार्ट कर दीजिए क्योंकि एकजाम आपका 2022 में हराल में हो जाएगा आपको पास बिलकुल भी समय नहीं मचेगा और इस बार का जो 2021 का आपने एक जम दिया होगा तो आपको बहुत सारी हकीकत समझ में आ गई होगी तो आपसे मेरी रिकर्ष्ट है कि अगर आपको सेलेक्शन पाना है अगर आप मेरी बात मानते हो सुनते हो तो प्लीज अभी से त्यारी करनी स्टार्ट कर दीजे अभी से पढ़ना स्टार्ट कर दीजे तभी आप फाइनली सिलेक्ट हो पाओगे ठीक है तो ध्यान से इस वीडियो को पूरा देखें साथी साथ इस चैनल को सस्क्राइब करें बेल नोटिफिकेस आन आइकन को दबाएं देखें डीटेबलस्बी की जितनी भी अपडेट्स होती है वो आपको इस चैनल में टाइम टो टाइम मिलती रहेंगी तो प्लीज चैनल को सस्क्राइब करें और वीडियो लाइक ज़रूर भर देखिंआया आप मैं से बहुत से आइसे इसक्रोन होते जो वीडियो को लाइक नहीं करते ह। तो प्लीज लाइक ज़रूर करें, सेयर करें जितना ज़्यादा हो सेके अपने ग्रुप में, अपने कलेक्ट्स में, ठीक है, तो चलते हैं अपने वीडियो की तरफ, जैसा कि आप देख रहे हैं कि यहाँ पर जो वेकंसी काउंट करी गई है, वो आपकी 220 वेकंसी है, अभी तक BSSB ने जितनी भी वेकंसी रिलीज की है, उनमें टोटल काउंटिंग लागा कि इस टैनों की 220 वेकंसी हो रही है, तो 220 से आप आगड़ा समझ के होगे कि कमपटीशन जो है, वो कितना टफ होने वाला है, क्योंकि बहुत से स्टुनेंट BSSB की त्यारी करते हैं और निकल जो है उसको ट्रेड एंट टैकसस में उसको डैली में मिल गया, तो आप जैसा कि देख रहा हों कि जितने सलेक्टेड एस्परिंट है वो भी आजकल त्यारी कर रहा है और एक्जाम निकालना है, तो कहीं न कहीं कमपटीशन का लेवल जो है वो आपका हाई है, तो अभी प् अविद्टम ट्रेड में में अपका आजाएगा और इसका जो आपका मैं माई में अपका होजाएगा, ठीक है, अगर कुछर को सकते हैं छो तो आपक लाप एक्जाम निक के सता है तो आप के पास सिर्फ अभी आभी से चार महनेश्चैंग, जैन्वरी प्गियो एक्जाम क फरवरी मार्च पर तो इन चार मैनों में आपको रिटर्ण में जितना हो सकता है उतिनी तियारी करनी है अपने आपको ज्यादस ज्यादा फोकस्ट रखना है पढ़ाई के प्रती बिल्कुल भी आपको सोसल मेडिया से इंटरेक्ट नहीं करना है आपको जो भी अपडेट्स चाहिए वो आप यूटूब पे आप जैसे ही जाएंगे वहाँ पे नीचे साइट आप देखेंगे यहाँ पर सस्क्रिप्शन का थाड़े नंबर पर कॉलम आएगा जैसे ही वहाँ उस पे क्लिक करेंगे अगर आपने मेरा जो चैनल है सस्क्राइब किया है बेल नोटिसिकेशन दबाए तो आपको वहाँ सारी अपडेट्स मिल जाएंगे तो प्लेज आप पढ़िए बाकी जो भी अपडेट्स है वो मैं देता रहूंगा तो अपडेट्स के लिए बिल्कुल भी चैनता मत केजिए हुआ ठीके तो बात करते हैं हमाई चांपटन की की क्या कै इस टैनों में आता है क्योंकि चांपटन समझना बहुत ही जाथा ज़स्टा ज़रूरी होता है अगर आप विग्स है पहली बार आगर होते हैं marks 40 English comprehension में 40 और इसमें भी 40 ठीक है तो आप जैसा कि देख रहा हूं कि total जो उपर paper है वो आपका है आपका 200 का आपका paper आता है ठीक है total आप देख रहा हूंगे 5 subject दिये गए हैं तो 200 का आपका paper आता है आप इन 200 में आपको score के इस प्रकार से करना है देखें मुश्ली लोग reasoning में score करते हैं math में score करते हैं hindi में score करते हैं बस बात आती है English और GA में तो English के लिए आप एक काम कर सकते हो कि अभी इसे कोसिस करें reading की तो वह editorial पढ़ना चालू कीजिए बाकी जो ली ट्रिबल स्वी के एक book आती है आपकी जिसमें last year के questions दिये गए होते हैं ठीक है बहुत सारे exams के तो वह एक book ले लीजिए और उनसे errors वगयरा जो है वह आप solve कर दीए अभी से start कर दीजिए ठीक है बाकी बचे general awareness की तो उसकी भी मैं strategy बताऊंगा आप हमारे channel साथ जुड़े रहिए ठीक है इसको भी मैं बताऊंगा किस तरीके साथ easily पूरी नहीं लेकिन आप mostly चीज़े कर सकते हैं अभी मैं जो है वह एक email एडी मैं आपको दे रहा हूं ठीक है डीके रिशब डीके आर आई एस एच एबी एड़ जीमेल डॉट कॉम पे आप अपना जो पेपर है वह मुझे सेयर करिए जिससे मैं आपको बताऊंगा कि आपको किस तरीके से पढ़ना है किस स्ट्रेडिजिक तरीके स क्योंकि यह चीजे जानने आपके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी होती है आप में से बहुत लोग बहुत ज़्यादा डीपली पढ़ते हो पढ़ते हो लेकिन ऐसा नहीं पढ़ना होता है जितने भी सेलेक्टेड इस्ट्रेंट है वो पहले टॉपिक को देखते है पहल से पहले आपका हिस्ट्री पॉलिटिक्स और कॉल्टिट्यूशन स्पोर्स आर्ट अंगर्चार जोग्रॉफी एकनॉमिक से एवरीडाइ साइंस और साइंटिक रिसर्च और फिर आपका आता है करेंट अफेयर ठीक है यह टोटल आपके सास से आठ टॉपिक्स आते हैं प्रेस्टेंडिंग पैसेज तो यह आपका पूरा इंगलिस में आता है ठीक है फिर अब नेस्ट बढ़ते हैं कि भाई रिजिनिंग में हमारा क्या क्या आता है तो इस पेस विजुलाइजिशन प्रॉब्लम सॉल्विंग अनलिसे जज्जमेंट विजुल मेंबोरी डिस्क sama क्यान से देखिए लिजिनिंग को सबको आतीहें लेकिन आप मेंसे कितने ऐसे जो फुल ऐॉट वूख आप मुझे कितने लोग ऐसे जो फुल आट पुल माइच लाते हैं अगर आप लान लाते हैं तो आप मुझे लाइक क आप मुझे कमेंट सेक्षिंड बेजिए नहीं ला पाते हैं तो आप मुझे डिस्लाइक का कि आप मुझे बेजिए कि जादा से जादा से मार्ट जो है वह आप तब कर पाएं जब हर सब्सक्राइब को अच्छे से प्रिपेर करेंगे बात करते हैं मैठ की तो इसने Simplication, Decimal, Data, Interpretation your data interpretation में आपका क्या आता है जो आपका ग्राफ बगरा आता है ठीक है आकड़े दियों होते हैं उनको टैली करके बताना होता है फिर आपका फ्रेक्शन एल्सीम एस्टीम देश्यो प्रपोर्पोर्शन परसेंटेज एवरेज प्रफिट अलोड डिसकाउंट सिंपल इंट्रेस्ट एंड कंपॉंड इंट करिए कम से कम एक्जाम से पहले आप तीन से चार बर उस बुक को लगा लीजिए ठीक है बात करते हैं हिंडी लेंग्विज और कंप्रेंशन की तो इसमें वोकैब्स ग्रामबर सेंटेंस इस्ट्रक्चिनिंग और सेनोने सेंटोने ठीक है तो यह चार चीज़े आती हैं तो यह जो मैंने आपको बताया है यह पूरा इस्टैनोग्राफर का आपका पूरा सलेवस मैंने आपको बताया है जो इस्टैनोग्राफर में आपका आता है तो आप में से जितने भी लोग त्यारी कर रहे हैं इस्टैनोग्राफर की ठीक है या जो पिछले इस्टैनोग्राफ और एक चीछ में यहाँ पर एक अपडेट देता हूं कि हमारे टेलिकरम चैनल को जॉइन करें वहाँ पर आपको बहुत से ऐसे सेलेक्टेड एस्पिटेंट मिलेंगे जो आपको गाइड कर सकेंगे ठीक है अगर आपको गाइडेस ही जो रहत है तो वहाँ आपको हर एक साथी साथ आप वीडियो को सेयर करें जितने भी आपके कलेक्स है ग्रूप में सेयर करना मत बूले इस वीडियो को क्योंकि कहीं नगाई उनको भी ये चीजें अकनॉलेज में आएंगे ओके